हेलो फ्रेंड्स, और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं adilabad से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली nandigram express के बारे में, और इसी के साथ हिंगोली दक्कन से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली जनशताब्दी एक्सप्रेस के बारे में। तो nandigram express को जो है एक्सटेंड कर दिया गया है बल्लारशाह रेलवे स्टेशन तक, और हिंगोली से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स के दरमियान में चलने वाली jan shatabdi express को सेलू और परतूर जो तो स्टॉप मिल चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, वीडियो को पूरी वॉच करें ताकि आपको इस वीडियो के माध्यम से दोनों ट्रेनों के बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल सके। सबसे पहले हम nandigram express के बारे में बात करते हैं। तो nandigram express को 16 मार्च 2024 के पहले इस ट्रेन को adilabad से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स टू adilabad के दरमियान में चलाया जाता था, लेकिन 16 मार्च 2024 के बाद इस ट्रेन को जो है एक्सटेंड कर दिया गया है और ये ट्रेन जो है adilabad के बजाय बल्लारशाह रेलवे स्टेशन से रवाना होगी सुबह में 8:30 बजे और एक रात चलकर दूसरे दिन सुबह 6 बजे पहुंच जाएंगी Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals railway station में। लेकिन इसमें बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात सामने निकल कर ये आ रही है कि मेरे सब्सक्राइबर मुझे बार-बार ये कमेंट कर रहे हैं कि रेलवे के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे इसका लोकेशन adilabad रेलवे स्टेशन ही दिखा रहा है, अभी तक इस ट्रेन का जो है बल्लारशाह रेलवे स्टेशन का लोकेशन नहीं दिखाया गया है। तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, ये ट्रेन रोजाना बल्लारशाह रेलवे स्टेशन से सुबह में 8:30 बजे रवाना हो रही है और एक बजकर दस मिनट का उसका अराइवल टाइम है adilabad रेलवे स्टेशन में। तो ये ट्रेन एक बजकर दस मिनट के पहले ही adilabad रेलवे स्टेशन में अराइवल हो रही है। तो इसीलिए काफ़ी सब्सक्राइबर को ये लग रहा है कि वो ट्रेन adilabad रेलवे स्टेशन से बनकर ही चल रही है, क्योंकि उस ट्रेन का वहाँ से डिपार्चर टाइम है एक बजकर पच्चीस मिनट का, एक दस का अराइवल टाइम है और एक बजकर पच्चीस मिनट का वहाँ से उसका डिपार्चर टाइम है, मतलब पंद्रह मिनट का उस ट्रेन का वहाँ पर हॉल्ट है। तो वो ट्रेन वहाँ पर पंद्रह मिनट जो है तो इंतज़ार करेगी डिपार्चर सिग्नल का। तो बहुत सारे सब्सक्राइबर को ये लग रहा है कि वो ट्रेन adilabad रेलवे स्टेशन से ही रवाना हो रही है, लेकिन वो ट्रेन adilabad रेलवे स्टेशन से नहीं बल्लारशाह रेलवे स्टेशन से रोज़ रवाना हो रही है और अपने टाइम के पहले ही वो ट्रेन जो है तो adilabad रेलवे स्टेशन में अराइवल हो रही है। इसीलिए बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन हो रहा है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं, वो ट्रेन 16 मार्च 2024 के बाद से बल्लारशाह रेलवे स्टेशन से ही रवाना हो रही है, क्योंकि सेंट्रल रेलवे ने खुद ऑफिशियली जो है तो उनका लेटर पास किया है। तो उसमें ये क्लियर मेंशन कर दिया गया है कि 16 मार्च 2024 के बाद nandigram express adilabad से रवाना नहीं होगी, वो ट्रेन बल्लारशाह रेलवे स्टेशन से रवाना होगी। मतलब Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals to Ballarshah railway station इसके दोनों भी लास्ट डेस्टिनेशन होंगे, adilabad अब इसका डेस्टिनेशन नहीं होगा।
Last destination Ballarshah railway station होगा। और कंफ्यूजन की बात यह है कि उस ट्रेन का अभी तक जो तो लाइव लोकेशन बहुत सारे एप्लीकेशन पे शो नहीं हुआ है, लेकिन आप लोग थोड़ा वेट करिए है, आने वाले आठ या दस दिन में उसका जो है तो लोकेशन शो किया जाएगा और वो ट्रेन जो है तो रेलवे के जो भी ऑफिशियल एप्लीकेशन है उसके ऊपर शो कर दी जाएगी और उस ट्रेन का जो है तो बल्लारशाह रेलवे स्टेशन का भी लोकेशन दिखाया जाएगा। लेकिन आप लोग थोड़ा इंतज़ार करें और बहुत जल्द जो है तो इसका लाइव लोकेशन भी अपडेट किया जाएगा। इसी के साथ अगर बात की जाए हिंगोली दक्कन से तो मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स टू हिंगोली दक्कन के दरमियान में चलने वाली जनशताब्दी एक्सप्रेस के बारे में, इस ट्रेन का भी जो है तो एक्सटेंशन हो चुका है और ये ट्रेन जो है तो रोजाना हिंगोली दक्कन से मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल्स और Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals to Hingoli Deccan railway station के दरमियान में चल रही है। तो बहुत सारे सब्सक्राइबर ये भी कमेंट कर रहे हैं कि उसको दो स्टॉप जो ऐड कर दिए गए थे 14 मार्च 2024 के बाद, सेलू और परतूर, वो स्टॉप भी जो है तो ऑनलाइन लोकेशन पे नहीं दिखा रहा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं 14 मार्च 2024 के बाद से ये ट्रेन परतूर और सेलू स्टॉप ले रही है रोज़ाना, लेकिन रेलवे के ऑफिशियल जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर शो नहीं हो रहा है। लेकिन अगर आप लोग देखेंगे ऑनलाइन बुकिंग करके तो आप लोगों को टिकट उसका मिल जाएगा। मैंने खुद मेरी जर्नी का टिकट बुक किया है Mumbai Chhatrapati Shivaji Maharaj terminals to Partur railway station के दरमियान में मैं जर्नी करने वाला हूँ एसी चेयर कार में, तो उसमें मैं जर्नी करने वाला हूँ। तो मैंने उसके टिकट बुक कर लिए हैं और मुझे खुद उसके टिकट जो है तो कंफर्म मिल चुके हैं। आप लोगों को भी अगर टिकट बुक करवाना है तो आप लोग रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर रेलवे के काउंटर पर जाकर टिकट बुक कर सकते हैं। लेकिन रही बात लोकेशन की, तो ये आने वाले आठ दस दिन में जो है एप्लीकेशनों पे शो किए जाएंगे। अभी तक जो है तो इसको ऐड नहीं किया गया है, आने वाले टाइम में बहुत जल्द जो है तो इसको ऐड कर दिया जाएगा और आप लोगों को भी जो है तो वो लोकेशन शो होंगे। तो ये थी आप लोगों के लिए नंदीग्राम और जनशताब्दी एक्सप्रेस के लाइव लोकेशन को लेकर इन्फॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।